JP University के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर। यूनिवर्सिटी द्वारा अभी अभी एक नया अपडेट जारी हो चुका है सभी स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो 2021-24 के स्टूडेंट्स हो, चाहे वो 2019-22 के स्टूडेंट्स हो, या आप लोग 2017-20 के हो या 2018-21 के हो, ठीक है। सभी छात्र इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखो। सभी स्टूडेंट्स को मिलेगा जानकारी, चाहे यूजी के यानी अंडर ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हो या पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हो, ठीक है। आप लोगों को सभी स्टूडेंट्स को इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना है। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लें और सर्च बॉक्स में टाइप कर दें jpvadmission.org, लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप लिखकर सर्च करोगे आपके सामने एक नया विंडो यानी नया वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर तो दोस्तों देख सकते हैं हम आ गए हैं अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक एक करके सभी स्टूडेंट्स को पूरी जानकारी दूंगा। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि JP University से जुड़ी पूरी पल पल के अपडेट हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर डाला जाता है। तो यार चैनल पर अभी तक न्यू यूजर हो तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो। जैसे सब्सक्राइब करोगे बगल में घंटी का ऑप्शन दिखेगा, उसको भी दबा दो कि आने वाली सभी जुड़ी जानकारी अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहे। दोस्तों यदि अगर आप बीएड के स्टूडेंट्स हो, बीएड फर्स्ट सेमेस्टर 2020-22 के स्टूडेंट्स हो, तो आप लोगों का 30 तारीख तक जो है एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा। जी हाँ, एग्जाम फॉर्म 30 तारीख तक आप लोगों का भरा जाएगा। अब यहाँ पर हम जान लेते हैं दोस्तों, आप लोगों को पूरी जानकारी बता देते हैं। देखिए दोस्तों, जो भी इन्फॉर्मेशन आता है ना, सबसे पहले तो वीडियो चैनल पर आप लोगों को अपलोड करने देखने को मिल जाता है, ठीक है, क्योंकि हमारे चैनल पर ना सभी जानकारी एक साथ प्रूफ के साथ दिया जाता है। ओके, ये देखिए दोस्तों, ये 2021-24 के छात्रों का है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं 2021-24 के जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हो, आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि 2021-24 के छात्रों का फोर्थ मेरिट लिस्ट बहुत जल्द जारी होने वाला है। नामांकन का कवायद शुरू हो चुका है। आप लोगों का फोर्थ मेरिट लिस्ट बहुत जल्द जारी होगा इसी साइट पर। जी हाँ, ज़्यादा नहीं, आप लोगों को सिर्फ दो दिन और इंतजार करना है। कितना दिन? दो दिन। जी हाँ दोस्तों, दो दिन आप लोगों को और इंतजार करना है। दो दिन के अंदर अंदर में आप लोगों का जो है फोर्थ मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स याद कर लीजिए और वीडियो को अपने सभी फ्रेंड दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अभी तक आप अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े नहीं हो तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाओ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप लोग क्लिक करो और ज्वाइन हो जाओ। आने वाली सभी जुड़ी जानकारी टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया जाता है, तो आप लोग जरूर क्लिक करके ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। अब यहीं पर बात करेंगे दोस्तों, अगले नेक्स्ट सेशन की बात करें 2019-22 पार्ट वन के छात्रों की। 2019-22 पार्ट वन के लगातार स्टूडेंट्स का सवाल है कि सर हमारा प्रैक्टिकल परीक्षा का रूटीन जारी हो गया है पर समझ नहीं आ रहा है, हमें थोड़ा समझाइए विस्तार से। चलिए जान लेते हैं यार, आप लोगों को हम विस्तार से पूरी जानकारी देंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट्स जो 2019-22 पार्ट वन के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अब यहाँ पर मैं आप लोगों को विस्तार से रूटीन समझा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण सूचना।
हर हर एक कॉलेज का अलग अलग रूटीन होगा, ठीक है। इसलिए आप अपने कॉलेज का रूटीन 28 को शाम तक या 29 को जाकर सुबह 10 बजे तक पता कर लें, ठीक है। आप लोग आप लोग सुबह जैसे कि 28 तारीख को भी जाकर 28 तारीख को जाकर आप लोग पता कर लीजिए अपने अपने कॉलेज में, ठीक है। उसके बाद यूनिवर्सिटी केवल कॉमन डेट दी है, ठीक है। यूनिवर्सिटी जो है सिर्फ कॉमन डेट ही दिया है, कॉलेज वाइज रूटीन अलग होगा, ठीक है। इसलिए सब छोड़िए और उनतीस को सभी लोग कॉलेज जाइए। मैं तो कहता हूँ उनतीस को भी मत, उनतीस को भी छोड़िए, अट्ठाईस को कॉलेज जाइए। सभी स्टूडेंट्स कल को अट्ठाईस तारीख को कॉलेज जाइए, ठीक है। आपका रूटीन कोई नहीं बता सकता सिवाय कॉलेज के, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए, आप कॉलेज जाइए और कॉलेज से संपर्क करिए सभी स्टूडेंट्स, ठीक। आप लोगों को अपने अपने कॉलेज जाना है और कॉलेज में ही आप लोगों का प्रैक्टिकल परीक्षा होगा, तो प्लीज़ आप लोग कॉलेज जाकर संपर्क करें, ठीक है। आप लोगों का कॉलेज से सारा कुछ जानकारी मिल जाएगा। अट्ठाईस तारीख को ही जाइए, मैं तो कहता हूँ सभी स्टूडेंट्स को। आप दोस्तों इसके बारे में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा, JP University से जो भी जानकारी आएगा, ओके। अब यहाँ पर हम बात कर आ, आ जाते हैं सीधा हम लोग साइट पर। अब साइट पर आने के बाद दोस्तों हमारे चैनल पर पूरी जानकारी जैसे कि आपको मिलता रहता है। अब वहीं पर बात कर लेते हैं दो हज़ार सत्रह बीस के छात्रों की। दो हज़ार सत्रह बीस के स्टूडेंट्स का बेसब्री से इंतजार है पार्ट थ्री रिजल्ट को लेकर। भाई रिजल्ट जैसे ही जारी होगा ना, मैं सबसे पहले आपको प्रूफ के साथ लाइव प्रूफ चेक करके दिखाऊंगा, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा धैर्य बनाकर रखें, इंतजार करें, बस आपको इंतजार करना है थोड़ा सा। जैसे ही रिजल्ट को लेकर कोई अपडेट आता है मैं सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, ओके। वीडियो को अपने फ्रेंड दोस्तों को शेयर करो, लाइक करो, चैनल को ज्वाइन करो। आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको इसी चैनल पर मिलता रहेगा। दोस्तों यह वीडियो कैसी रही कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, किसी भी सेशन के स्टूडेंट्स हो आप लोग, यदि अगर आपको मन में और भी कोई सवाल है किसी भी प्रकार के, तो नीचे मैसेज करके आप पूछ सकते हो, उसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं से समाप्त करते हैं, अगला वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्द। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।